हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर तरह तरह की साबुन face wash यूज कर करके आपके चेहरे का निखार खो गया है, चेहरे की नेचुरल चमक खो गई है, स्किन आपकी लूज हो गई है, चेहरे पे कोई चमक नहीं है, निखार नहीं है, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू face wash लेके आई हूँ जिसको आप अपने चेहरे पे लगाएंगे, आपके चेहरे पे ऐसा निखार आएगा कि आपने कोई बहुत बढ़िया सा facial ही करा लिया है। ऐसा आपको घरेलू face wash मैं आपको बताने वाली हूँ। और हाँ, आप ये face wash लगाने के बाद कभी भी मार्केट के face wash साबुन यूज नहीं करेंगे, आपको इतना अच्छा इससे निखार रिजल्ट मिलेगा। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, एक हफ्ते के लिए बना सकते हैं और सुबह में डेली इस face wash को अप्लाई करके आपकी स्किन को निखार सकते हैं। बहुत ही पुराने टाइम में दादी माँ नानी माँ के टाइम से ये चीजें, ये face wash यूज होता आ रहा है। उस टाइम में कोई महंगे साबुन face wash नहीं होते थे, तो पुराने टाइम में इन्हीं सब चीजों से जो है पुराने टाइम की जो औरतें थी, लेडीज थी, इन्हीं सब चीजों से अपनी स्किन को साफ करती थी और बहुत लंबे टाइम तक सुंदर दिखती थी। पुरानी रानियां हर कोई इन्हीं को यूज करता था क्योंकि साबुन face wash तो नहीं होते थे। और आपने नोटिस करा होगा, आपकी दादी माँ नानी माँ ने आपको बोला भी होगा, अगर आपके चेहरे पे बहुत पिंपल्स हो गए होंगे, हमें तो कभी ये पिंपल्स नहीं हुए, हमारे चेहरा तो ऐसे इतनी सी उम्र में कभी मुरझाया मुरझाया नहीं लगा। तुम लोगों का पता नहीं क्यों होता है, रीजन यही है, हम मार्केट के केमिकल वाले प्रोडक्ट्स यूज करते हैं जिससे हमारी स्किन मुरझा जाती है, चेहरे का निखार खत्म होता है, स्किन हमारी लूज होने लगती है, अपनी इलास्टिक होने लगती है। तो आपको आज बहुत बढ़िया homemade facewash बताऊंगी, बस बना के आज ही रख लेना और सुबह डेली आप इसको अप्लाई करना, बहुत आसान होगा इसको बनाना, अप्लाई करना। आप बोलेंगे मजा आ गया, ये face wash आपने बताया, हम तो इसी को अप्लाई करेंगे और चेहरे पे बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। मैं तो बहुत यूज करती हूँ, एक कंटेनर में बना के अपने बाथरूम में रखती हूँ, क्योंकि जो है याद ना रहे ना, कहीं और रखे तो लेके जाना, बाथरूम में जाती हूँ सामने होता है उसी को यूज करती हूँ और चेहरे पे बहुत अच्छे मेरे को भी रिजल्ट्स मिले। तो मैं चाहती हूँ मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली को भी इसके रिजल्ट मिले, तो फटाफट से share करती हूँ आपके साथ कैसे face wash बनाना है। और हाँ, मेरे पास हमेशा कमेंट आते हैं कि दीदी जो आप facepack face wash बताते हैं, क्या हम इनको अपने बच्चों पे भी अप्लाई कर सकते हैं, बच्चों को भी बिना केमिकल वाली चीजें, नेचुरल चीजें मिल जाएंगी? तो नहीं, आप ये सब तो अपने बच्चों पे अप्लाई मत करिए। लेकिन हाँ, मैं आपको कुछ ऐसा आज आपके बच्चों के लिए बताने वाली हूँ कि आप वो अगर आप चाहे तो अपने बेबीज पे अप्लाई कर सकते हैं उनकी स्किन को और अच्छा करने के लिए, और साथ में कोई भी इसका साइड इफेक्ट तो नहीं होगा क्योंकि उसमें कोई भी केमिकल भी नहीं होगा। तो पहले मैं आपको बेबी के लिए आप क्या अप्लाई कर सकते हैं वो बता देती हूँ, उसके बाद ये जादुई घरेलू face wash बनाएंगे और अपनी स्किन को और ज्यादा इनहेंस करेंगे और ज्यादा क्लीन करेंगे।
आपके बच्चों पे आप क्या यूज कर सकते हैं वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट के, वही मैं आपको आज सजेस्ट करूंगी। आप यूज कर सकते हैं Mamaearth nourishing bathing bar for kids, glycerin, coconut oil and fruit extract, S L S and S L E S and paraben free है, एंटीबैक्टीरियल है, टू ईयर प्लस जिनके बच्चे हैं, दो साल से जो बड़े बच्चे हैं उनको आप ये यूज कर सकते हैं। पांच कलर में ये साबुन आता है, सभी कलर का जो है अलग अलग सबके इंग्रेडिएंट है, बिल्कुल नेचुरल है। बच्चों को कभी भी आप कुछ यूज करें तो सबसे पहले जरूरी जो चीज है, बच्चों को आप हमेशा ऐसे प्रोडक्ट यूज करें जिनमें कोई केमिकल ना हो, ताकि बच्चों की स्किन क्योंकि बहुत ज्यादा सॉफ्ट होती है, सेंसिटिव होती है, उनको कोई भी हार्म ना पहुंचे। तो mamaearth ने बहुत ही अच्छा बिना केमिकल वाले जो साबुन है बच्चों के लिए लॉन्च किए हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ, पांच यहाँ पे साबुन आ जाते हैं एक डब्बे में इस तरह से। तो यहाँ पे ये जो आता है फर्स्ट साबुन, ये वाला, ये है मैंगो बाइट। इसके भी सारे इंग्रेडिएंट बिल्कुल नेचुरल है, सभी के इंग्रेडिएंट अलग-अलग है, कोई भी एक परसेंट का इनमें केमिकल नहीं है। आप अपने बेबी को बिना किसी झिझक के नॉर्मली यूज कर सकते हैं और आपके बच्चे को अच्छे से आप क्लीन कर सकते हैं, कोई भी आपको साइड इफेक्ट नहीं होगा, बिना डरे बिना झिझक के आप बिल्कुल यूज करें। सेकंड है स्ट्रॉबेरी सफल, ये वाला है, ये वाला, तो ये स्ट्रॉबेरी सफल आ जाता है, ये वाला सॉप। और इसके बाद से होता है एप्पल सॉर्बेट, जो कि ये वाला है। सभी के इंग्रेडिएंट अलग-अलग हैं और जो है बिल्कुल नेचुरल है। और लास्ट जो है फोर्थ है ऑरेंज बार, ये वाला हमारा ऑरेंज बार आ जाता है। और अभी लास्ट में है ब्लूबेरी ब्लश, बहुत ही प्यारे प्यारे कलर है। बच्चों को जो भी उनका फेवरेट कलर है ना, आप उनको इस तरह से साबुन सजेस्ट करेंगे कि बेटा कौन से कलर से आपको नहाना है, तो बहुत खुश होकर बच्चे इसको यूज भी करेंगे, क्योंकि बहुत सारे अच्छे अच्छे कलर्स हैं और कोई केमिकल नहीं है, तो सारी माँ भी पेरेंट है वो भी बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं सेटिस्फाइड होंगे, क्योंकि उनके बच्चे को कोई भी साइड इफेक्ट हार्म नहीं पहुंचेगा। और ये इनके सारे इंग्रेडिएंट्स हैं यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, सारे साबुन के अलग-अलग, कोई भी केमिकल नहीं है, सबसे बेस्ट बात। और mamaearth एक प्लास्टिक पॉजिटिव ब्रांड है, जितना प्लास्टिक ये यूज करते हैं ना उससे कहीं ज्यादा प्लास्टिक रिसाइकिल करते हैं। And Mamaearth has launched their official app. Users get early access to sales and get extra discount. And every time you buy from them, they will link your order on the website to a tree that they plant. और मैं आपको इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आपको ये प्रोडक्ट mamaearth, Amazon, Nykaa, Purplle पे मिल जाएगा। और अगर आप मेरा बताया हुआ कूपन कोड mom2022 यूज करते हुए इसको बाय करते हो तो आपको एक्स्ट्रा 20% ऑफ का डिस्काउंट भी मिलेगा। और एक साबुन मैं आपको यहाँ पे यूज करके भी बता देती हूँ, मेरा ग्रीन कलर फेवरेट है तो आपको ग्रीन कलर वाली ही साबुन यूज करके बताऊंगी। सबसे पहले आपको बेबी की बॉडी को गीला करना है, बच्चे की बॉडी को। उसके बाद से आपको बच्चे की बॉडी पे साबुन को इस तरह से रब करते हुए लगाना है, अच्छे से लेदर कर देना है। और उसके बाद जैसे हम बच्चे को नहलाते हैं उसी तरह से आपको बॉडी पे करनी है मसाज, और आपके बच्चे की बॉडी बिल्कुल क्लीन हो जाएगी, धूल मैल गंद की डस्ट सब निकल जाएगा और बॉडी एकदम क्लीन हो जाएगी। तो यहाँ पे मेरा चार साल का बेटा है, मैं उसको हमेशा इसी साबुन से नहलाती हूँ, राइट बेटा?
पाँच साल का हूँ।
सॉरी भाई, पांच साल का मेरे बेटा, आप इसी साबुन से नहाते हो ना हमेशा?
हाँ।
और आपको कितनी अच्छी लगती है ये बताओ?
बहुत।
बहुत अच्छी लगती है ना? और स्मेल कैसी है?
हम्म।
महक बहुत अच्छी है ना भाई, मेरे बच्चे को स्मेल भी बहुत पसंद है।
बहुत अच्छी।
और एकदम से आप देख सकते हो बॉडी एकदम क्लीन हो जाती है।
कैसे हाथ एकदम क्लीन हो गया और सबसे अच्छी बात कोई साइड इफेक्ट नहीं है, तो मुझे डरने की जरूरत भी नहीं है कि मेरे बच्चे को कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होगा, राइट बेटा?
हाँ।
हाँ जी, तो क्लीन हो गई ना एकदम।
हाँ।
ये देखिए कितना फर्क है। <laughs> अच्छे से क्लीन हो गई है। तो आप भी अपने बच्चे पे ट्राई कर सकते हैं।
तो एक घरेलू face wash बनाने के लिए सबसे पहले आपको एक खाली बाउल ले लेना है, खाली कंटेनर। उसके बाद से सबसे पहले आपको लेना है गेहूं का आटा, जिसकी आप घर में रोटियां बनाते हैं। आपको एक चम्मच गेहूं का आटा लेना है। मैं यहाँ पे लगभग एक हफ्ते के लिए face wash बना रही हूँ। आपको जितना बनाना है आप उसके हिसाब से ले। आपको तीन चार दिन का बनाना है तो आप आधा चम्मच भी ले लेना। एक चम्मच मैं यहाँ पे लूंगी गेहूं का आटा, जो कि हमारे चेहरे को साफ करने के लिए सदियों से दादी माँ नानी माँ के टाइम से यूज होता आ रहा है। पुराने टाइम में जब आज के साबुन face wash नहीं थे तो इन्हीं सब चीजों से ही हमारी स्किन को साफ किया जाता था और साफ क्या बहुत ही अच्छी स्किन होती थी। आपने पुराने टाइम में कभी नहीं सुना होगा उनके चेहरे पे पिंपल्स भरे हो गए। कभी दादी माँ मम्मी से पूछना, वो बताएंगे कि हमें तो कभी ये पिंपल नहीं हुए, हुए तुमको पता नहीं क्यों होते हैं, ऐसे होता है। तो यही सब चीजें यूज करते थे तो उनकी स्किन पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती थी। दूसरी चीज हमको लेनी है बेसन, यानी कि gram flour. बेसन भी आपको आपके किचन में इजीली मिल जाएगा। अब देखिए ये दो चीज तो बहुत कंपलसरी है, आपको लेनी ही लेनी है। इसके बाद तीसरी चीज हमको यहाँ पे लेनी है Multani mitti powder. चाहे मार्केट वाला Multani mitti powder ले, चाहे साबुत मुल्तानी को पीस के पाउडर बना ले, आप पे डिपेंड करता है। मैं यहाँ पे एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी ले रही हूँ, ठीक है जी। अगर आपको Multani mitti सूट करता है तो आप Multani mitti ले, वैसे Multani mitti सूट कर ही जाता है, इसमें ऐसा कुछ नहीं होता कि किसी को सूट ना करे, ठीक है जी। इसके बाद मैं ले रही हूँ chandan powder एक चम्मच। अब देखिए यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात ये है, अगर आपको chandan powder सूट करता है तो ले, वरना इसको स्किप कर दे, छोड़ दे। बाकी चीजें तो आपको लेनी ही लेनी है। अगर आपके पास chandan powder नहीं भी है, आप खरीदना नहीं चाहते तो भी टेंशन की कोई बात नहीं है, आप इसको छोड़ दे, मत यूज करें, जो है वही ले। लेकिन चावल का आटा, सॉरी मतलब गेहूं का आटा और बेसन, ये दो चीजें कंपलसरी है, आपको लेनी ही लेनी है। और यहाँ पे मैंने मिलाया chandan powder. अभी अगला स्टेप क्या होगा, इसको हमें मिक्स कर लेना। आपको इसको सही से बिल्कुल बढ़िया से मिक्स कर लेना, चारों चीजें आपस में इक्वल तरीके से मिक्स हो जानी चाहिए, ताकि जब हम इसको स्किन पे यूज करें तो हमें सारी चीजों के बेनिफिट्स बराबर तरीके से मिल सके। यूज करने का तरीका बिल्कुल अलग है, सही तरीके से यूज करेंगे तो ही आपको इसके रिजल्ट मिल पाएंगे। अब आपने करना क्या है मैं आपको बता देती हूँ आगे। तो हमारा face wash बन के रेडी हो गया। अब बताते हैं इसको यूज कैसे करना है। फर्स्ट आपको क्या करना है, इस पाउडर को आपको एक कंटेनर में डालना है, एक डब्बे में, और उसको बाथरूम में रख लेना है ताकि आपको डेली याद रहे इसको यूज करना। आपको करना क्या है, डेली इस पाउडर में से थोड़ा सा पाउडर जितना आपको एक बार में लगेगा, आपको पाउडर आधा चम्मच के करीब अपनी हथेली पे इस तरह से लेना है। इसको आपको किसी कटोरी में मिक्स करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि डेली डेली आप इतना नहीं कर पाएंगे, तो आप ये करें बेस्ट है।
इस तरह से अपने हथेली पे ले। थोड़ा सा आपको इसमें मैं यहाँ पे ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ। अगर आपको ऑलिव ऑयल सूट करता है तो ऑलिव ऑयल मिलाएंगे, आलमंड ऑयल सूट करता है तो आलमंड ऑयल मिलाएंगे, या फिर दोनों सूट नहीं करते तो आप नारियल का तेल भी मिला सकते हैं, जो भी आपकी स्किन को सूट करे। आपको दो तीन बूंदे यहाँ पे तेल की भी डाल लेनी है। और इसके बाद हमें थोड़ा सा यहाँ पे डालना है कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क। अब बात आती है ये जिनकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई है, लूज होने लगी है, वो आप डालेंगे ये कच्चा दूध। लेकिन जिनकी स्किन बहुत ऑयली है, बहुत ही ज्यादा ऑयली है, उनको पिंपल्स आते जाते रहते हैं, वो इसकी जगह गुलाब जल यानी कि रोज वाटर डाल लें या फिर नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दूध लिया। अब आपको क्या करना है, इसको आपको कर लेना है मिक्स। तो इसको अब मैं कर लूंगी अच्छे से मिक्स और ये हमारा बहुत ही अच्छा घरेलू face wash बन के रेडी हो गया। अब आपको क्या करना है, डेली आपको इसको अपने चेहरे पे लगाना है और लगा के जैसे आप face wash करते हैं उसी तरह से आपको इससे करना है मसाज। आपको थोड़ा सूखा सूखा लगे तो आप उसमें थोड़ा सा लिक्विड और मिला लें, चाहे तो पानी, चाहे तो अगर आप कच्चा दूध यूज कर रहे हैं तो कच्चा दूध। और इस तरह से अपने फेस पे आपको करना है मसाज। जैसे कि आप face wash करते हैं, अपना चेहरा क्लीन करते हैं, ऐसे ही नीचे से ऊपर की तरफ अच्छे से करना है। लेकिन आपको इसको शुरुआत में आप जब करें ना तो आप करें इसको कम से कम पाँच मिनट के लिए। लेकिन जब आप इसको डेली यूज करने लगे उसके बाद से आप इसको एक दो मिनट के लिए करेंगे तो वो भी काफी रहेगा। और आप देखेंगे कि जो आप face wash यूज कर रहे थे उससे जो आपकी स्किन खराब हो रही थी, इसको यूज करने के बाद आपके चेहरे पे अलग ही निखार आएगा। आपकी स्किन कुछ दिनों में ही ऐसे खिल के आएगी ना, हर कोई हैरान हो जाएगा, अरे अप्लाई क्या करने लगे हो, इतना चेंज कैसे आपकी स्किन पे आ गया है। मैं आपको गारंटी के साथ बोल रही हूँ, आपको बहुत बढ़िया वाले इसके रिजल्ट मिलने वाले हैं। मैं इसको बहुत ज्यादा टाइम से यूज करती हूँ और इसके बहुत ही अच्छे अपने रिजल्ट है। आपके चेहरे पे नेचुरल निखार आएगा, जो कि आपकी स्किन का निखार जा चुका है, चेहरे का रंग गोरा होगा, चेहरे पे बहुत बढ़िया वाली ग्लो आएगी, जो कि ग्लो आपकी चली गई है। पहले आपके फेस पे ग्लो रहती थी, अब नहीं रहती, तो अब वापस से आपकी ग्लो भी आ जाएगी, चेहरे पे बहुत बढ़िया चमक। तो अच्छे से आपको इसको इस तरह से पाँच मिनट के लिए मसाज करके फिर वही नॉर्मल पानी से इसको धो लेना है। बस आपको इतना करना है और आपका face wash होके रेडी हो गया। तो मैं अभी इसको वॉश कर लेती हूँ। तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया और अब देख सकते हो किस तरह से अच्छा खासा फेस क्लीन हो गया है। और ये face wash आपके मार्केट वाले face wash से तो चेहरे को कहीं अच्छा निखारेगा, चेहरे पे पिंपल्स नहीं आएगा, डेड स्किन आपके चेहरे की निकलेगी, चेहरे पे वापस वही निखार आएगा और नेचुरल अंदर से स्किन पे ग्लो आएगा, क्योंकि आप अपनी स्किन पे अब से कोई भी केमिकल तो यूज कर नहीं रहे हैं। और आप देख सकते हो कैसे फेस एकदम क्लीन हो गया। दिन में एक बार तो इसको यूज कर ही लेना, उसके बाद जो आपका मन करे वो करे, लेकिन दिन में एक बार इस वाले face wash को जरूर अप्लाई करें। तो अच्छा लगा ना आपको ये face wash? तो यही था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। इसके अलावा जो भी हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर ले, साथ में जो बेल आइकन आता है ना उसको जरूर दबाना, ताकि आप हमारी हर नई वीडियो देख पाए सबसे पहले। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।